मैं गाड़ी चलाना जानता हूँ, आप अरबी में कहेंगे अना आरफ असुक सैयारा। आवाज़, आवाज़ को अरबी में कहा जाता है सोत। जैसे कि अगर आपको कहना है आवाज़ नहीं आ रहा है, आप अरबी में कहेंगे मैं इजी सोत। अगर आपको कहना है आवाज़ कहाँ से आ रहा है, आप अरबी में कहेंगे वेन इजी मिन सोत, वेन इजी मिन सोत। आवाज़ कहाँ से आ रहा है, वेन इजी मिन सोत। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे अरबी के नए जुमले। वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, अरबी में कैसे बात किया जाता है। तो चलो वीडियो को शुरू करता हूँ। सबसे पहले हिंदी में मैं जानता हूँ मुझे पता है, मैं जानता हूँ मुझे पता है, आप अरबी में कैसे कहेंगे? अना आरफ, अना आरफ, मैं जानता हूँ मुझे पता है। अना आरफ, अना आरफ, मैं नहीं जानता हूँ मुझे नहीं पता है, मैं नहीं जानता हूँ मुझे नहीं पता है। आप अरबी में कहेंगे मा आरफ, मा आरफ, मैं नहीं जानता हूँ मुझे नहीं पता है। मा आरफ, मा आरफ। जैसे कि अगर आपको कहना है मैं गाड़ी चलाना जानता हूँ, आप अरबी में कहेंगे अना आरफ असुक सैयारा, अना आरफ असुक सैयारा। मैं का मतलब अना, गाड़ी का मतलब सैयारा, चलाना का मतलब असुक, जानता हूँ का मतलब आरफ। मैं गाड़ी चलाना जानता हूँ, अना आरफ असुक सैयारा। अगर आपको कहना है मैं गाड़ी चलाना नहीं जानता हूँ, आप अरबी में कहेंगे मा आरफ असुक सैयारा, मा आरफ असुक सैयारा, मैं गाड़ी चलाना नहीं जानता हूँ। मा आरफ असुक सैयारा। मैं का मतलब ऐना, गाड़ी का मतलब सैयारा, चलाना का मतलब असुक, नहीं का मतलब मैं, जानता हूँ का मतलब आरफ। मैं गाड़ी चलाना नहीं जानता हूँ, मैं आरफ असुक सैयारा। जैसे कि अगर आपको कहना है मैं ट्रक चलाना जानता हूँ, आप अरबी में कहेंगे अना आरफ असुक साहिना, अना आरफ असुक साहिना, मैं ट्रक चलाना जानता हूँ। अना आरफ असुक शाहिना। मैं का मतलब अना, ट्रक का मतलब होता है शाहिना, शाहिना, चलाना का मतलब असुक, जानता हूँ का मतलब आरफ। मैं ट्रक चलाना जानता हूँ, अना आरफ असुक शाहिना, मैं ट्रक चलाना नहीं जानता हूँ। अगर आपको कहना है मैं ट्रक चलाना नहीं जानता हूँ, आप अरबी में कहेंगे अना मा आरफ असुक शाहिना, अना मा आरफ असुक साहिना, मैं ट्रक चलाना नहीं जानता हूँ। अना मा आरफ असुक साहिना, मुझे रास्ता नहीं पता है। अगर आपको कहना है मुझे रास्ता नहीं पता है, आप अरबी में कहेंगे अना मा आरफ तरीक, अना मा आरफ तरीक, मुझे रास्ता नहीं पता है। अना मा आरफ तरीक, मुझे का मतलब अना, रास्ता का मतलब होता है तरीक, नहीं का मतलब मा, पता है का मतलब आरफ, जानता हूँ पता, जानता हूँ पता का मतलब होता है आरफ, मुझे रास्ता नहीं पता है। अना मा आरफ तरीक, अना मा आरफ तरीक, मुझे रास्ता पता है। अगर आपको कहना है मुझे रास्ता पता है, आप अरबी में कहेंगे अना आरफ तरीक, अना आरफ तरीक, मुझे रास्ता पता है, अना आरफ तरीक। अब मैं आपको बताऊंगा सुनो को अरबी में क्या कहा जाता है। सुनो, सुनो को अरबी में कहा जाता है इस्मा। सुनो, इस्मा। अगर आप किसी को कहेंगे सुनो, आप अरबी में कहेंगे इस्मा, इस्मा। अगर आपको किसी को कहना है मेरी बात सुनो, आप अरबी में कहेंगे असमानी, असमानी, मेरी बात सुनो, असमानी, असमानी, मेरी बात सुनो, असमानी। कम से कम मेरी बात सुनो, जैसे कि हम लोग हिंदी में कहते हैं कम से कम मेरी बात तो सुनो, आप अरबी में कहेंगे अगल शई इस्मा कलामी, अगल शई इस्मा कलामी, कम से कम मेरी बात तो सुनो, अगल शई इस्मा कलामी। कम से कम मतलब अगल शई, कम से कम मतलब अगल शई, मेरी बात सुनो, इस्मा कलामी, बात का मतलब होता है कलाम, मेरी बात सुनो, इस्मा कलामी, कलामी यानी कि मेरी, मेरी कलामी बात सुनो, इस्मा कलामी। सबसे पहले मेरी बात सुनो, बाद में तुम बोलना। जैसे कि हम लोग कहते हैं सबसे पहले मेरी बात सुनो, बाद में तुम बोलना, आप अरबी में कहेंगे अव्वल शई इस्मा कलामी बादिन इत्तकल्लम, अव्वल शई इस्मा कलामी बादिन इत्तकल्लम। सबसे पहले का मतलब होता है अव्वल, अव्वल शई, अव्वल शई, सबसे पहले अव्वल शई, मेरी बात सुनो, इस्मा कलामी, मेरी बात सुनो, इस्मा कलामी, बाद में बादीन, बाद में बादीन, तुम बोलना, इतकल्लम, इतकल्लम, सबसे पहले मेरी बात सुनो, बाद में तुम बोलना, अव्वल शई इस्मा कलामी बादिन इतकल्लम। आवाज, आवाज को अरबी में कहा जाता है सोत। आवाज, आवाज को अरबी में कहा जाता है सोत। जैसे कि अगर आपको कहना है आवाज नहीं आ रहा है, आप अरबी में कहेंगे मैं इजी सोत, मैं इजी सोत। आवाज़ नहीं आ रहा है, मैं इजी सोत। आपको कहना है आवाज़ नहीं आ रहा है, मैं इजी सोत, मैं इजी सोत। अपनी आवाज़ ऊंची करो। अगर आपको कहना है अपनी आवाज़ ऊंची करो, आप दो तरीके से बोल सकते हैं। अपनी आवाज़ ऊंची करो, आप अरबी में कहेंगे अरफा सोतक, अरफा सोतक, अल्ली सोतक, अरफा सोतक, अल्ली सोतक। अपनी आवाज़ ऊंची करो, अरफा सोतक, अल्ली सोतक। आवाज़ आ रहा है, आप अरबी में कहेंगे इजी सोत। आवाज़ आ रहा है, इजी सोत। आवाज़ का मतलब होता है सोत, आ रहा है का मतलब इजी, आवाज़ आ रहा है, इजी सोत। आवाज़ कहाँ से आ रहा है, अगर आपको कहना है आवाज़ कहाँ से आ रहा है, आप अरबी में कहेंगे वेन इजी मिन सोत, वेन इजी मिन सोत। आवाज़ कहाँ से आ रहा है, वेन इजी मिन सोत। आवाज़ का मतलब होता है सोत, कहाँ से का मतलब वेन मीन वेन, कहाँ का मतलब होता है वेन, से, से का मतलब होता है मीन, आ रहा है का मतलब इजी। आवाज़ कहाँ से आ रहा है, वेन इजी मीन सोत, वेन इजी मीन सोत। तो दोस्तों इस तरीके से आप अरबी मिलाकर बोल सकते हैं। अगर आप वीडियो को ध्यान से सुने होंगे तो आपको याद हो जाएगा। अगर आपको एक बार में याद नहीं होता है तो आप दूसरी बार वीडियो देखिए। अगर आप दूसरी बार देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको अरबी बोलना आ जाएगा। अगर आप ध्यान से वीडियो को सुनेंगे और देखेंगे उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।